ढेर सारे कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन और विटामिन से भरपूर शक्तिवर्धक लड्डू, जो सिर्फ 7 दिन में ही कैल्शियम की सारी कमी को दूर करे, हड्डियों को मजबूत बनाए, जोड़ों के दर्द को दूर भगाए, जो आपको स्ट्रॉन्ग भी बनाएगा, आपके बॉडी पेन जो होते हैं फ्रेंड्स उसे दूर करेगा और साथ ही साथ आपको एनर्जी भी देगा, इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा। बहुत सारे गुणों से भरपूर आज हम लड्डू बनाएंगे। तो फ्रेंड्स इसे बनाना भी बहुत आसान है और हम इसे बजट में बनाकर तैयार करेंगे। तो स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Desi Kitchen में और मैं हूं ममता। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप मैंने यहाँ पे भुना हुआ चना लिया है। मेज़रमेंट के हिसाब से ये 100 ग्राम है। इसमें ढेर सारा calcium, iron, fibre, zinc, magnesium, phosphorus और विटामिन से भरपूर होता है। ये हड्डियों को मजबूत बनाता है। तो एक कप मैंने यहाँ पे भुने चने का यूज़ किया है। दूसरा मैं यहाँ पे ले रही हूँ मखाना। तो मखाने को भी मैंने यहाँ पे एक कप ही लिया है, जिसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और साथ ही साथ मखाने में एंटीऑक्सीडेंट होता है और जोड़ों के दर्द को भी कम करता है। तीसरी चीज़ मैं यहाँ पे बादाम ले रही हूँ। तो एक कप ही मैंने यहाँ पे बादाम लिया है, जिसमें प्रोटीन का खजाना है। बादाम आपको फ्रेंड्स पता ही होगा, बेहद ही सेहतमंद होता है। कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस जैसे न्यूट्रिशंस इसमें होते हैं। इसमें विटामिन ई प्रचुर मात्रा में होता है, जिससे जोड़ों के ग्रीस को बढ़ाते हैं। तीसरी चीज़ मैंने यहाँ पे खसखस लिया है। ये फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, इससे नींद अच्छी आती है। खसखस हड्डियों के जोड़ों के दर्द के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ ही साथ ये हार्ट हेल्थ भी मेंटेन करती है। इसकी की क्वांटिटी मैंने 1/4 कप ली है। साथ ही उसके बाद मैंने यहाँ पे मेलन सीड्स लिए हैं, जिसे खरबूजे के बीज आप बोलते हैं। इसमें बहुत सारा zinc, fibre, copper, iron, magnesium जो हमारे नर्वस सिस्टम को मजबूत बनाते हैं, इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। मेलन सीड्स हमारे हेयर, स्किन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, तो आप इसमें ज़रूर ऐड करें। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लड्डू बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे पैन लिया है और बिल्कुल ड्राई रोस्ट हमसे यहाँ पे क्या मखाने जो है ना फ्रेंड्स, सबसे पहले हम उसे ड्राई रोस्ट करेंगे। हमें इसमें तेल घी कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है और हल्का सा हम इसे रोस्ट कर लेंगे। और देखिए मखाने हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, उसे निकाल लेंगे। सेम पैन में मैंने बादाम लिया है और इसे भी हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, ताकि जब हम इसे ग्राइंड करें तो बहुत ईजिली ये ग्राइंड हो जाए और जो भी इसका मॉइस्चर हो वो ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे भी हल्का सा रोस्ट कर लिया है और अब हम क्या करेंगे, इसे भी हम साइड में निकाल लेते हैं। सेम पैन में मैंने जो खरबूजे के बीज थे वो हम हल्का सा रोस्ट करेंगे और पॉपी सीड्स को भी हम साथ में ही रोस्ट कर लेंगे। और दोनों की क्वांटिटी मैंने बराबर रखी है, 1/4 कप मैंने यहाँ पे लिया है और इसे भी हम साथ में हल्का सा रोस्ट करेंगे। इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, हल्का सा रोस्ट करना है बस। तो 1 से 2 सेकंड में ये बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो जाते हैं और यहाँ पे मैंने इसे निकाल लिया है। सभी चीज़ों को मैं यहाँ पे रोस्ट कर लूँगी और थोड़ा सा हम यहाँ पे इसे ठंडा कर लेंगे। तो जो भी हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए उसे ठंडा होने देते हैं। जब तक ठंडा होते हैं तब तक हम यहाँ पे दूसरी चीज़ को देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा कटोरी के करीब मैंने यहाँ पे छुहाड़े लिए हैं। तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल खजूर जैसा होता है, लेकिन ये बिल्कुल ड्राई होता है। इसके सीड मैंने निकाल लिए हैं और इस तरह से मैंने इसे कर लिया ताकि जब मैं इसे मिक्सी में ग्राइंड करूँ तो ये ईज़िली मैं इसे ग्राइंड कर सकूँ। तो मैं इसे सबसे पहले ग्राइंड कर लूँगी। तो इसे मैंने मिक्सी में डाल दिया है और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत अच्छे से बिल्कुल पाउडर जैसा मैंने यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है। और अब हम क्या करेंगे, इसे हम एक बड़े से बाउल में निकाल लेते हैं, जिस बाउल में हम सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमने सीड्स ठंडा होने के लिए रखा था वो भी अब ठंडे हो गए हैं और इसे अब हम क्या करेंगे, इसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर मैं इसमें डालती जाऊंगी और इसे हम ग्राइंड करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा पहले इसमें ऐड कर दिया है, अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड हो गया है। तो फ्रेंड्स अगर थोड़े बहुत चंक्स रहते हैं इसमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप इसे बिल्कुल पाउडर जैसा भी आप इसे ग्राइंड कर सकते हो। और उसके बाद हम जो बचा हुआ था वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे मैंने सभी जो ड्राई फ्रूट्स और सीड्स वगैरह थे सभी को बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और बहुत ही अच्छे से ये ग्राइंड हो गया है। अब हम क्या करेंगे, जो बाउल में हमने डाल के रखा था सभी साथ में हम इसे भी ऐड कर देंगे और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा ड्राई फ्रूट्स और सीड्स का बहुत ही हेल्दी सा ये पाउडर बन के रेडी हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से भी इसे बना के रख सकते हैं स्टोर करके, और दूध के साथ आप इसे एक चम्मच सुबह या शाम आप इसे खा सकते हैं। इसे और भी ज़्यादा पावरफुल और हेल्दी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे जो चने लिए थे भुने हुए उसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे और इसी में ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसमें हमें जो चने के छिलके हैं उसे रिमूव नहीं करना है, साथ में ही हम इसे ग्राइंड कर लेंगे और इसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये जो पाउडर है फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बन के तैयार होता है। आप इस तरह के पाउडर आप बना के आप स्टोर करके रख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको शुगर है या फिर आप चीनी नहीं खाना चाहते हैं तो ये पाउडर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। इस पाउडर को फ्रेंड्स अगर आप 7 दिन भी आप लेते हो तो आयरन की कमी और जो भी जोड़ों के दर्द, हड्डियों में दर्द या फिर घुटनों में दर्द होता है फ्रेंड्स, वो सभी मिनटों में गायब हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा ये पावरफुल हमारा ये पाउडर बनके रेडी होता है। लेकिन मैं यहाँ पे लड्डू बनाऊंगी फ्रेंड्स, तो इसलिए मैंने यहाँ पे 1 कप के करीब गुड़ लिया है। तो ये लड्डू मैं गुड़ से बनाऊंगी और आधा कप के करीब मैं इसमें पानी डाल दूंगी और चिपचिपी सी मैं यहाँ पे चाशनी बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स अगर आप पाउडर फॉर्म में रखना चाहते हो तो आप उसे स्टोर करके रख सकते हैं, और अगर आप लड्डू बनाना चाहते हो तो आप इसे गुड़ से, चीनी से या फिर आप इसे मिश्री से भी यहाँ पे बना सकते हो। मैं यहाँ पे गुड़ का यूज़ कर रही हूँ और इसे एकदम चिपचिपी सी चाशनी हम यहाँ पे बना के तैयार करेंगे और इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे 1 कप गुड़ का यूज़ किया है और आप देख सकते हो हमारी चाशनी भी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। मैं इसे आपको चेक करके बताती हूँ। तो थोड़ी सी चाशनी हम ले लेंगे और बहुत ही सावधानी से आप इसे दोनों उंगलियों के बीच में आप इस तरह से करके देखेंगे तो फ्रेंड्स तो हल्की सी एक तार बन के आती है। तो मीन्स आपकी जो चाशनी है एकदम चिपचिपी सी बन के रेडी हो गई है। एक तार की हमें यहाँ पे चाशनी बनाने के तैयार करना है। अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और जो हमने मिक्सचर बना के रखा है उसमें हम इसे डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो पहले हम थोड़ा सा इसमें हम ऐड करेंगे, इसे हम मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, पहले आप इसे स्पून से इसे बहुत अच्छे से आप इसे मिक्स करें, क्योंकि अभी ये बहुत गर्म है तो आप इसे बहुत सावधानी पूर्वक करें। उसके बाद जो भी सारा जो चाशनी था मैं इसमें ऐड कर दूंगी और सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो उसके बाद ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, उसके बाद आप इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करें। तो फ्रेंड्स, इतने सारे मिक्सचर के लिए मैंने यहाँ पे एक कप गुड़ का यूज़ किया है, तो ये परफेक्ट मेज़रमेंट है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आपको थोड़ा सा कम ज़्यादा लगता है तो आप यहाँ पे शहद का यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा अभी कम लग रहा है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, एक से दो चम्मच शहद मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसके बाद इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद जिस तरह से लड्डू बनाते हैं, तो यहाँ पे मैं मीडियम साइज़ के लड्डू बना के यहाँ पे रेडी करूँगी। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर हम ले लेंगे और इस तरह से हम लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पिस्ता इसके ऊपर गार्निश कर दिया, जिससे हमारे लड्डू देखने में भी बहुत ही अच्छे लगें। और इस तरह से करके हम सभी लड्डू यहाँ पे तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल लड्डू हमारे बनके बिल्कुल रेडी हो गए हैं। आप इसे सुबह शाम आप इसे दूध के साथ ले सकते हो। इससे आपको जो भी जोड़ों में दर्द या घुटने में दर्द, सर दर्द, कोई भी शिकायत है फ्रेंड्स, वो सभी दूर होती है। खून की कमी को भी पूरी करती है और याददाश्त भी हमारी मजबूत करती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी, मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर ज़रूर करें ताकि ऐसी हेल्दी लड्डू की रेसिपी वो भी इसका इंजॉय कर सकें। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप इसे बनाकर आप इसे पंद्रह दिन तक आप इसे रख सकते हो, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं और बहुत ही ज़्यादा ये पावरफुल लड्डू बनके रेडी हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह से बनाएं और इन्जॉय करें। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फ्रेंड्स, मैं आपको एक लड्डू तोड़ के भी दिखाती हूँ जो बहुत ही ज़्यादा अंदर से सॉफ्ट बन के रेडी होते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के भी रेडी होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह से बनाएं, एंजॉय करें। फिर मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.